Hello everyone, welcome to Quant Study. आज का लेक्चर अकाउंट्स पर है। लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपका एक मिनट लूंगा। देखिए, मुझे बहुत सारे मैसेज आते हैं इंस्टाग्राम पर और फेसबुक पर बच्चों के कि वो थक चुके हैं, बहुत मेहनत करते हैं एंड ऊपर से एम्प्लॉयमेंट नहीं है, प्लस ये कोरोना वायरस भी सिचुएशन खराब करता जा रहा है। देखिए, मैं जानता हूँ आप में से बहुत लोग ब्रिलियंट हैं और उनको उनकी मेहनत के हिसाब से अभी तक रिजल्ट नहीं मिला, लेकिन ऑनेस्टली एक बात बोलूँगा आपको, नॉलेज कहीं नहीं जाती और मेहनत भी इंसान की कहीं नहीं जाती। ऊपर वाला आपकी मेहनत देख रहा है एंड होपफुली जल्द ही कुछ अच्छा होगा आप, आपके साथ। मेरी ये दुआ है आप सबके लिए। इस वीडियो के एंड में आपको एक क्विज मिलेगा, उस क्विज को आपने अटेम्प्ट करना है, किसी भी हाल में उसके आंसर्स आपने नीचे लिखने हैं। बहुत बेसिक से क्वेश्चंस हैं, हिस्ट्री के क्वेश्चंस मैंने पूछे हैं और वो मैं पढ़ा चुका हुआ हूँ। मैंने हिस्ट्री का सारा सिलेबस कंप्लीट कर दिया है, general knowledge with respect to J and K सारे कंप्लीट हो चुकी हैं। इनफैक्ट अब मैं कंपाइल वीडियोस डाल रहा हूँ आपके लिए, ठीक है। I hope आपने वो सारी देखी हैं और अगर आपने नहीं देखी हैं तो उनको देखिए पहले, ठीक है, उनको भी साथ साथ देखिए। लेकिन जिन्होंने देखी है, जो काफ़ी देर से फॉलो कर रहे हैं मेरे चैनल को, तो I hope आप उनके सारे आंसर्स दे पाएंगे। टेन क्वेश्चंस हैं, टेन के टेन आंसर्स करिएगा, कैसे भी करिएगा, एक दूसरे का देख के करिएगा, लेकिन लिखिएगा उसको ताकि वो आपको याद हो जाए, ठीक है। एंड हाँ, ये हमारा फेसबुक का पेज है, प्लस ये क्लोज ग्रुप है फेसबुक का। आप ये दोनों जगह पर ज्वाइन कर लो ताकि इस रिक्रूटमेंट की फॉर्म फिलिंग की डेट्स एंड अपडेट्स आपको मिलती रहे। प्लस आप में से बहुत लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो अगर आपको पसंद आ रहा है जो मैं पढ़ा रहा हूँ तो आप सब्सक्राइब करो और वो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर प्रेस करना। अगर कुछ आपका डाउट है या फिर कुछ भी क्वेरी है तो इंस्टा पर मैं एक्टिव रहता हूँ, आप मुझे वहाँ पर भी पूछ सकते हैं। चलिए अब शुरू करते हैं। देखिए, आपके सामने अकाउंट्स की यूनिवर्सल नोन डेफिनेशन है और अब मैं आपको इस डेफिनेशन को बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में समझाऊंगा, बहुत ही सिंपल। देखिए, अकाउंटेंसी मेनली डिपेंड करती है ऑन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस। सपोज आप एक पेन लेने स्टेशनरी की शॉप पर जाते हैं और आप शॉपकीपर से पेन लेते हैं और उसको इन रिटर्न दस रुपए देते हैं, तो ये एक एग्जाम्पल हो गया फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन का, बिकॉज इसमें finance that is money involve है, ठीक है। अब सपोज आप ही वो शॉपकीपर हो, एज्यूम कर लो कि आप ही वो शॉपकीपर हो और आपकी पेन की शॉप है। अब अगर आपने ये बिजनेस चलाना है तो सबसे पहले आप अपना पैसा कहाँ लगाएंगे? सबसे पहले आप अपना पैसा लगाएंगे रॉ मटेरियल खरीदने में, दैट इज आप पैसा लगाएंगे पेन को खरीदने में, तभी पेन की शॉप चलेगी ना आपकी।
यही आपका पहला स्टेप है कि आप आइडेंटिफाई करेंगे रॉ मटेरियल को और उस पर पैसा लगाएंगे। That is identifying business transaction, अपने पैसे को कहां लगाना है उसको आइडेंटिफाई करना, ठीक है। तो ये हो गया पॉइंट नंबर वन आपका। नेक्स्ट, अब सपोज आप हजार पेन लेकर आए हो, मैन्युफैक्चरर से लाए हो, और आपने उस हजार पेन के लिए मैन्युफैक्चरर को पचास हजार रुपए दिए, तो यहां पर मेजरिंग वैल्यू होगी पचास हजार, बिकॉज अकाउंटेंसी में मेजरिंग वैल्यू हमेशा इन टर्म्स ऑफ मनी दी जाती है। आप हजार पेन लेकर आ रहे हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप पचास हजार रुपए देकर आ रहे हो, इससे फर्क पड़ता है। यानी कि मेजरिंग वैल्यू यहाँ पे क्या हो रही है, पचास हजार रुपए, जितने पैसे आप खर्च रहे हो। अब नेक्स्ट स्टेप जो है वो है कि पेन्स लेकर तो आ गए हो, लेकिन अब उसके रिकॉर्ड्स मेंटेन कर रहे हैं, यानी कि रिकॉर्डिंग करनी है। रिकॉर्डिंग किस चीज़ की की जाती है? रिकॉर्डिंग की जाती है सेल की, परचेज की, एक्सपेंडिचर की, प्रॉफिट्स की, और ये रिकॉर्डिंग की जाती है जर्नल्स के अंदर। जर्नल्स फिलहाल के लिए आप इतना समझ लीजिए कि जर्नल एक तरीके की रिकॉर्ड बुक है। जब भी आप रिकॉर्डिंग कर लोगे तो नेक्स्ट स्टेप बहुत ही सिंपल है, क्लासीफाइंग। क्लासीफाइंग एक बहुत ईजी स्टेप है। इसमें आपने सेल के अंडर सेल की एंट्रीज, परचेज के नीचे परचेज की एंट्रीज, एक्सपेंडिचर के अंडर एक्सपेंडिचर की एंट्रीज, इन शॉर्ट जो चीज जिसकी है उसके अंडर लिखनी है। नेक्स्ट स्टेप है टू समराइज। समराइज अगर मैं आपको देसी भाषा में कहूं तो वो हो गया टोटल करना। फॉर एग्जाम्पल हमने एक एंट्री की जर्नल में, सेल की एंट्री की फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, और उसमें हमने हर एक मंथ की जो सेल होगी हमारी उसकी जानकारी लिख दी एंड एंड में उसको टोटल कर लिया। अब ये टोटल आपका समराइज कहलाता है, ठीक है, टोटल आपका समराइज कहलाएगा। नेक्स्ट स्टेप हो गया एनालाइज करना या इंटरप्रिटेट करना, ठीक है, दैट इज ये कंफर्म करना कि आपको प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है। आप देख रहे हो कि आप कोई भी स्टेप को मिस नहीं कर सकते, हर एक चीज जो है वो सीक्वेंस में चलनी चाहिए। Everything has to be sequential. And last आता है कम्युनिकेटिंग, दैट इज आपको अपने बिजनेस की report internally as well as externally share करनी है। अब इसका क्या फायदा हुआ, इसका क्या मतलब है कि internally as well as externally. For example आपने सुना होगा जेके बैंक को जब भी प्रॉफिट होता है तो वो अपने एम्प्लॉयज को बोनस देता है। अब अगर वो इंटरनली लोगों को बताएगा रिपोर्ट्स के बारे में तभी तो वो प्रॉफिट देगा, तभी तो वो बोनस देगा अपने एम्प्लॉयज को, ठीक है। ये हो गया इंटरनली कम्युनिकेट करना। अब जेके बैंक यही रिपोर्ट आरबीआई को भी देता है ताकि वो आरबीआई जो है वो जेके बैंक को पैसा दे और जेके बैंक अपना बिजनेस, अपनी ब्रांचेस और एक्सपैंड करे। ये हो गया एक्सटर्नली कम्युनिकेट करना।
ओके, तो अब हम पढ़ेंगे book keeping and accounting. Book keeping एक प्राइमरी स्टेज है, जबकि अकाउंटिंग एक सेकेंडरी स्टेज है। इससे क्या समझते हैं हम? बेसिकली जो हमने आठ स्टेप्स पीछे पढ़े थे, that is identifying, measuring, recording, classifying, summarising, analysing, interpreting and communicating, इनमें से जो पहले चार स्टेप्स हैं वो बुक कीपिंग के अंदर आते हैं और जो बाद के चार हैं वो अकाउंटिंग में आते हैं। अगर थोड़ी वाइड में आपको समझाऊं तो अकाउंटिंग में टोटल आठ के आठ स्टेप्स आते हैं, लेकिन बुक कीपिंग में सिर्फ पहले चार स्टेप्स आते हैं। जो अकाउंटिंग होती है वो यूजुअली परफॉर्म की जाती है बाय सीए, लेकिन जो बुक कीपिंग है वो सिर्फ और सिर्फ क्लर्क परफॉर्म करते हैं। बुक कीपिंग अगर मैं देसी लैंग्वेज में आपको समझाऊं तो बुक्स को मेंटेन करना, और ये डेली बेसिस पे किया जाता है, जबकि जो अकाउंटिंग होती है हमारे पास वो मंथली हो सकती है या फिर ईयरली भी हो सकती है। I hope आपको इतना क्लियर हुआ होगा। अब हम पढ़ेंगे ब्रांचेस ऑफ अकाउंटिंग। ओके, तो branches of accounting basically divided है into three, financial accounting, cost accounting and management accounting. Financial accounting में बेसिकली कंपनी के जो प्रॉफिट्स एंड लॉस है उनको देखते हैं, ठीक है। अगर आपको यहाँ तक सब समझ आ रहा है और आप नोट्स बना रहे हैं, आपको बढ़िया लग रहा है, तो इस वीडियो को लाइक करिएगा। नेक्स्ट है कॉस्ट अकाउंटिंग। बेसिकली हम इसमें देखते हैं कि टोटल कॉस्ट हमारी कितनी लग रही है परचेज ऑफ रॉ मटेरियल से लेके एक फिनिश्ड प्रोडक्ट तक, ठीक है। मैं बहुत सिंपल भाषा में समझा रहा हूँ आपको कि आपको सारा समझ आ जाए। बाकी अगर आप नोट्स नहीं बनाएंगे तो जितनी मर्जी बार आप ये वीडियो देख लें उसका कोई फायदा नहीं होगा, ठीक है। लास्ट में आता है मैनेजमेंट अकाउंटिंग। तो जो मैनेजमेंट लेवल पर चलती है, यूजुअली इसमें क्या होता है कि मैनेजमेंट डिसाइड करती है कि लोन कहाँ से लेना है हमने, रॉ मटेरियल कहाँ से लेना है, तो ये होती है मैनेजमेंट अकाउंटिंग, ठीक है। बहुत सिंपल भाषा में समझाया है, बहुत ईजिली समझ आया होगा आपको, I hope. Okay, तो अब है क्विज टाइम। टोटल नाइन क्वेश्चंस आएंगे आपके सामने। आपने उन नाइन में से नाइन का आंसर करने की कोशिश करनी है। अगर आपको दो या तीन भी आते हैं तो भी एटलीस्ट अटेम्प्ट करिएगा, ठीक है। अच्छा लगेगा जितना एफर्ट्स में मैं डालता हूँ आपके लिए। अगर आप दो भी अटेम्प्ट करेंगे नीचे कमेंट बॉक्स में तो मुझे अच्छा लगेगा। हालांकि आपको ज़्यादा आने चाहिए क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस मैं करवा चुका हूँ, सारी वीडियोस अपलोडेड हैं, आप उनको देख सकते हैं बार बार। और अगर आपको नहीं आते तो प्लीज़ उनको देखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन है कि other than Kashmir which is J and K only region where saffron is cultivated. Option है Udhampur, Jammu, Bhaderwah and Kishtwar. Next, JAMMUANDKASHMIR is located between the latitudes of, JAMMUANDKASHMIR is located between the latitudes of, ये सेकंड क्वेश्चन है आपका, थोड़ा टफ क्वेश्चन है, न्यूमेरिक वैल्यू याद रखनी पड़ेगी इसकी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन है आपके सामने।
JAMMUANDKASHMIR is located between the longitudes of, ठीक है, डिफरेंस देख रहे हैं आप, पिछले वाले क्वेश्चन में लैटिट्यूड था, इस वाले क्वेश्चन में लॉन्गिट्यूड है। अगर आपको आता है तो गुड, नहीं आता है तो पुरानी वीडियोस खोलिए और उनको वापस देखिए। सारी चीज़ें पढ़ाई हुई हैं, नोट्स बनाए हुए जिस बच्चे ने उसको सारे आते होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर फोर्थ ही है, ये नंबरिंग में थोड़ी गलती हुई है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ ही है, ठीक है। What is the total population of JAMMUANDKASHMIR, ये 2011 के सेंसस के हिसाब से आपने बताना है कि JAMMUANDKASHMIR की टोटल पॉपुलेशन कितनी है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर फोर्थ हो गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है physical division of states are classified into, जो स्टेट्स की फिजिकल डिवीजन है वो कितने भागों में क्लासिफाइड की गई है, दो रीजन्स में, तीन रीजन्स में, चार रीजन्स में या पाँच रीजन्स में। क्वेश्चन नंबर सिक्स है गुलाब नामा वॉज रिटर्न बाय, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, सारे करेंगे इसको। गुलाब नामा वॉज रिटर्न बाय, ये है आपका second last question. Jammu city is situated on the dash slope of Shivaliks, क्या वो वेस्टर्न स्लोप है, ईस्टर्न स्लोप है, सदर्न है या नॉर्थर्न है, ठीक है। कौन सी स्लोप है शिवालिक्स की जिस पर जम्मू सिटी सिचुएटेड है, सोचिएगा और कमेंट करिएगा नीचे। ये है आपका second last question. Jammu city is situated on the dash slope of Shivaliks, क्या वो वेस्टर्न स्लोप है, ईस्टर्न स्लोप है, सदर्न है या नॉर्थर्न है, ठीक है। कौन सी स्लोप है शिवालिक्स की जिस पर जम्मू सिटी सिचुएटेड है, सोचिएगा और कमेंट करिएगा नीचे। और लास्ट क्वेश्चन है आपके पास कि बगलीहार पावर प्रोजेक्ट जो है उसकी कैपेसिटी क्या है। सबसे इजी क्वेश्चन है मेरे हिसाब से ये, और ये तो मुझे लगता है सारे बच्चों को आता ही होगा, तो इसको भी अटेम्प्ट करिएगा नीचे। और नीचे क्या करिएगा कि जितने भी क्वेश्चंस आपसे अटेम्प्ट हुए होंगे ना, तो उसका आउट ऑफ नाइन अपना स्कोर भी नीचे ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। ओके, तो दैट्स इट, इस वीडियो से इतना ही। आई होप आपको सब समझ आया होगा। इस वीडियो में हमने टोटल तीन टॉपिक्स कवर किए, what is accountancy, book keeping and accountancy and branches of accountancy, ठीक है। तो आप इसको ध्यान से पढ़िएगा, दो तीन बार वीडियो को देखिएगा, नोट्स बनाइएगा, आपको सब समझ आ जाएगा, ठीक है। एंड, uh, लाइक करिएगा वीडियो को, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। Thank you and God bless you all.